तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। मैं रोहित एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ मेरे Jupiter Classes में। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको सॉरी कहना चाहता हूँ कल के लेक्चर के लिए। कल जब लेक्चर मैंने रिकॉर्ड किया था तो उसमें कुछ टेक्निकल इश्यूज आए थे, तो साउंड रिकॉर्ड नहीं हुई थी। तो गाइस फिर आज वो इश्यू जो है वो सॉल्व हो चुका है। तो आज हम यहाँ पे लेक्चर 19 कवर करेंगे। तो आज हम टॉपिक डिस्कस करेंगे यहाँ पे directive principles of state policy. और गाइज एक और चीज़ आपको कहना चाहता हूँ, अगर अभी तक आपने हमारा TELEGRAM CHANNEL जो है वो ज्वाइन नहीं किया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे रखा है और बाकी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप चेक कर सकते हैं, बाकी भी लिंक वहाँ पे मैंने दे रखे हैं। अगर आप किसी चीज़ को ज्वाइन करना चाहते हैं आप वहाँ पे जाके ज्वाइन कर सकते हैं। Facebook का हमारा ग्रुप है, वहाँ पे भी आप ज्वाइन, ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे भी क्वेश्चन आंसर्स आप पूछ सकते हैं गाइस। तो आगे बढ़ते हैं। ये होती है हमारी डेली क्लासेस गाइस। सैटरडे को आपने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स किया एमसीक्यूज में, ठीक है। तो अगले सैटरडे को फिर से आपको मैं लाइव आके पढ़ाने वाला हूँ। फिर से जम्मू कश्मीर जीके के 50 एमसीक्यूज और 50 एमसीक्यूज जो है Computer Awareness के लेके आऊँगा। तो गाइस आगे बढ़ते हैं। ये हमारी डेली रूटीन होती है, कोटेशन, लेसन, फिर एमसीक्यू लास्ट में पूछता हूँ गाइस, और उन एमसीक्यूज के आप आंसर जरूर जरूर दीजिएगा। तो गाइस ये है आज की जो हमारी कोटेशन है। गाइस सिंपली आपको एक बात मैं अगर बता दूं कि आप ही हैं जो आपकी लाइफ को चेंज कर सकते हैं, क्योंकि ये आपके लिए कोई नहीं करेगा, हार्डवर्क आपके लिए कोई नहीं करेगा, ठीक है। कोई आपके लिए ये मेहनत करने नहीं आएगा, कोई आपका सामान उठाने नहीं आएगा। हाँ आएगा कोई अगर इंसान आपकी लाइफ में आपका थोड़ी देर कोई हेल्प करेगा, लेकिन वो आपकी लाइफ में पूरी, मतलब कि पूरी जो कंप्लीट लाइफ है आपकी होल लाइफ में रहने वाला नहीं है। सो गाइज आपको ही अपने आप को चेंज करना है, ठीक है। इसलिए आपको अपना हार्डवर्क खुद करना है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं रहना है। तो आगे बढ़ते हैं। आज हमारा टॉपिक रहने वाला है directive principles of state policy. इसके बारे में हम पूरा डिस्कस करेंगे। Directive principle of state policy होता क्या है, आर्टिकल बाय आर्टिकल देखेंगे, ठीक है। कितनी इसको क्लासीफाई किया गया है, ठीक है, कितनी चीज़ों में इसको क्लासीफाई किया गया है, कौन से कौन से आर्टिकल्स के अंडर आते हैं। और हम यहाँ पे पढ़ेंगे कि फंडामेंटल राइट में और डीपीएसपी में क्या डिफरेंस है, ये सब हम इस वीडियो में देखेंगे गाइज। तो वीडियो के अंदर बने रहिएगा। चलो स्टार्ट करते हैं। डीपीएसपी होता क्या है। डीपीएसपी जो है सबसे पहले इसको हमारे पार्ट फोर्थ, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो पार्ट फोर्थ है अंडर आर्टिकल 36 टू 51 में इसको क्या किया गया है, एन्यूमरेट किया गया है, इसको रखा गया है। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन के फ्रेमर जो है उन्होंने इस आइडिया को कहाँ से बोरो किया है, क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1937 वहां से इसको उन्होंने बोरो किया है, ठीक है। उसने भी इसको कहाँ से कॉपी किया है, उसने भी इसको स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन से कॉपी किया है।
ठीक है, लेकिन हमने कहाँ से लिया? हमने लिया है आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन से, उनके आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से, आयरलैंड से। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कहते हैं कि ये जो हैं नोवेल फीचर हैं हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, जो फंडा, जो DIRECTIVE PRINCIPLE और फंडामेंटल राइट जो हैं वो हमारे क-, क्या करते हैं, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की फिलॉसफी है और ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की सोल भी है। याद रखिएगा guys, fundamental right along with directive principle of state policies, ये क्या है, ये हैं हमारे सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो ग्रेवनल ऑस्टिन ने कहा है कि DIRECTIVE PRINCIPLE और फंडामेंटल राइट जो हैं ये कंसियंस है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की। तो गाइस आगे बढ़ते हैं, फीचर देखते हैं, ये DIRECTIVE PRINCIPLES के फीचर क्या क्या हैं। जो DIRECTIVE PRINCIPLE OF STATE POLICY डिनोट करता है कि जो आइडियल्स होंगे, ठीक है, उन आइडियल्स को डिनोट करता है कि जिनको स्टेट को अपने माइंड में रखना है जब भी उनको कोई लॉ यहाँ पे या कोई पॉलिसीज इनैक्ट करनी है उस वक्त। ये क्या है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्ट्रक्शंस हैं या रिकमेंडेशन कह सकते हैं किसको, स्टेट को, in legislative, executive and administrative matter. ठीक है, अगर कोई भी लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर है वहां पे क्या करना है, एक इंस्ट्रक्शंस हैं वो। अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 36 क्या कहा गया है, जैसे कि फंडामेंटल राइट में हमने आर्टिकल 12 में देखा था कि स्टेट के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है, उसी तरह यहाँ पे भी क्या है, पार्ट फोर्थ में भी 36 आर्टिकल में स्टेट के बारे में ही बताया गया है। तो आगे देखते हैं कि DIRECTIVE PRINCIPLE जो है, ठीक है, ये रिसेंबल करती है इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, ठीक है, ये इंस्ट्रक्शंस है guys, enumerated in the government of the India act 1935। जैसे जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में कुछ इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस थी, वैसे उसी तरह ये रिसेंबल करती है। अगर हम भीमराव अंबेडकर जो है उनके वर्ड्स में देखें, उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि DIRECTIVE PRINCIPLE जो ये इंस्ट्रक्शन ऑफ इंस्ट्रक्शंस की इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस की तरह है, ठीक है, जो गवर्नर जनरल को इश्यू की जाती थी टू द एंड, और जो गवर्नर थे कॉलोनीज के इंडिया के, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी वो उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 एक्ट के अंडर उनको क्या करती थी, उनको इंस्ट्रक्शन जो है इश्यू करती थी। तो अब DIRECTIVE PRINCIPLE, what is called DIRECTIVE PRINCIPLE is merely another name for the, देखो अगर DIRECTIVE PRINCIPLES को हम इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन भी कह सकते हैं, दूसरा नाम, सिर्फ डिफरेंस जो है यहाँ पे there instruction to the legislative and the executive, सिर्फ एक डिफरेंस है कि ये सिर्फ लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव को ही क्या होती है, इंस्ट्रक्शंस होती हैं गाइस। तो आगे देखते हैं कि DIRECTIVE PRINCIPLE जो है ये कंस्टिट्यूट करती है कंप्रीहेंसिव इकोनॉमिक को, सोशल एंड पॉलिटिकल प्रोग्राम को for a modern democratic state के लिए। जो मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट है उसके लिए ये comprehensive economic, social and political programme को क्या करती है, कंस्टिट्यूट करती है। अब जो इसका एम है वो क्या है, वो की है, वो है कि रियलाइज करना जो जस्टिस है, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, ठीक है, जो हमारे प्रियम्बल में दी गई है। तो गाइस एक क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि प्रियम्बल को और क्या कहा जाता है, ठीक है, प्रियम्बल को और क्या कहा जाता है, किस किस नाम से प्रियम्बल को जाना जाता है।
दे एम्बॉडी, और एक क्वेश्चन, प्रियम्बल को पहले किसकी फॉर्म में, मतलब कि पहले क्या था और उसको बाद में प्रियम्बल की शक्ल में हमारे सामने लाया गया, वो भी बताएँगे आप COMMENT BOX में। They embody the concept of a welfare state. देखो DIRECTIVE PRINCIPLE जो है उनमें क्या है, इसमें वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट है, यानी कि लोगों की वेलफेयर के बारे में सोचना है, एक वेलफेयर स्टेट होनी चाहिए, ना कि पुलिस स्टेट। पुलिस स्टेट कब थी? जब हमारा कॉलोनियल एरा था, जब यहाँ पे ब्रिटिश रूल्स करते थे, उस वक्त क्या था, यहाँ पे पुलिस स्टेट थी, ठीक है, कोई किसी की बात नहीं मानता था, पुलिस का राज चलता था। लेकिन जो हमारे DIRECTIVE PRINCIPLES हैं ये कहते हैं कि नहीं, यहाँ पे वेलफेयर स्टेट होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? वेलफेयर स्टेट, जिसमें हर एक की वेलफेयर के बारे में सोचा जाए। अगर हम शॉर्ट में कहें तो क्या करते थे, इनका मतलब था कि इस्टेब्लिश करना यहाँ पे economic and social democracy in the country, country में सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी को क्या करना है, क्रिएट करना है। आगे बढ़ते हैं तो DIRECTIVE PRINCIPLE जो है ये नॉन जस्टिशिएबल है गाइस। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे भी है कि जस्टिशिएबल नहीं है, ठीक है। अगर हमारे DIRECTIVE PRINCIPLE जो भी हैं 36 आर्टिकल से 51 तक आगे देखेंगे कौन सी कौन सी हैं, अगर वो क्या होती हैं, वायलेट होती हैं, तो हम कोर्ट में नहीं जा सकते हैं, ठीक है, ये इन्फोर्सेबल लीगली नहीं है। जैसे कि अगर फंडामेंटल राइट अगर हमारे वायलेट होते हैं, ठीक है, तो हम क्या कर सकते हैं, हम कोर्ट में जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं अंडर आर्टिकल 32, अंडर आर्टिकल 226 हम हाई कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है, और वहाँ पे रिट पिटिशन कर सकते हैं। But in the case of DIRECTIVE PRINCIPLES we can't go to any court, ठीक है, हम किसी भी कोर्ट में नहीं, नहीं जा सकते हैं। इसलिए गवर्नमेंट जो है, central state and local government जो है, उसको हम कंपेल नहीं कर सकते हैं कि आप इसको इंप्लीमेंट करोगे, जस्ट इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है। अगर स्टेट के पास सोर्सेज हैं, ठीक है, स्टेट के पास अगर ऐसे क्या है, ऐसे कुछ रिसोर्स हैं, सोर्सेज हैं, ठीक है, तो वो क्या करेगी, वो इन चीज़ों को इंप्लीमेंट करेगी, और उसके बाद सोर्सेज नहीं है, वो इसको इंप्लीमेंट कैसे करेगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेवरदलेस क्या है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है अंडर आर्टिकल 37 वो खुद कहता है कि ये प्रिंसिपल जो है फंडामेंटल है, ठीक है, जो कंट्री की गवर्नेंस है उसके लिए, और ये स्टेट की ड्यूटी होगी कि वो जब भी लॉ बनाएँ तो इन इन प्रिंसिपल्स को ध्यान में रखते हुए बनाने, हमें आर्टिकल 37 बोलता है। तो गाइस आगे देखते हैं, फिर है हमारे पास DIRECTIVE PRINCIPLE जो है, हालाँकि ये नॉन जस्टिशिएबल है नेचर में, लेकिन ये हेल्प करते हैं किसको, कोर्ट की हेल्प करते हैं एग्जामाइन करने में और डिटरमाइन करते हैं, वो लॉ की कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी को देखते हैं, ठीक है गाइस। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। फिर अगर हमने इसको जब इन्होंने क्लासीफाई किया है DIRECTIVE PRINCIPLES को, ठीक है गाइस, DIRECTIVE PRINCIPLES को क्लासीफाई किया है यहाँ पे, तो कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है इसमें does not contain any classification of DIRECTIVE PRINCIPLES। तो कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी DIRECTIVE PRINCIPLES की क्लासिफिकेशन के बारे में नहीं है, बल्कि उनके कंटेंट और डायरेक्शन के बेस पे, उनके कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी क्लासिफिकेशन नहीं की गई है, लेकिन जो उनका कंटेंट है और जो डायरेक्शन वो करते हैं उनके बेस पे इसको, इसको थ्री ब्रॉड कैटेगरीज में क्लासीफाई किया गया है। Socialistic, Gandhian and liberal and intellectual इसको कहते हैं, उसमें इसको क्लासीफाई किया गया है। तो अब देखते हैं सोशलिस्टिक Principles क्या हैं। अब हम सोशलिस्टिक Principles के बारे में आर्टिकल बाय आर्टिकल यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे। देखो गाइस, सोशलिस्टिक प्रिंसिपल जो है ये हमें सोशल, सोशलिज्म, ठीक है, सोशलिज्म जो आइडियोलॉजी है उसको रिफ्लेक्ट करते हैं। तो ये क्या कहते हैं कि जो फ्रेमवर्क जो है डेमोक्रेटिक सोशलिस्टिक स्टेट का, ठीक है, और इसका मकसद क्या होना चाहिए, सोशल एंड इकोनॉमिक जस्टिस जो है लोगों को प्रोवाइड करनी है और एक ऐसा रास्ता तैयार करना है जिससे एक वेलफेयर स्टेट तैयार हो जाए। तो क्या करते हैं, क्या करते हैं स्टेट को क्या डायरेक्शन देते हैं, ये डायरेक्शन देते हैं कि हमें क्या करना है, हमें एक लोगों की वेलफेयर के बारे में सोचना है, ठीक है, और उनको क्या करना है, सोशल ऑर्डर को सिक्योर करना है, उनको, उनको हमने जस्टिस देना है, social economic and political justice उनको मिलना चाहिए, ठीक है, और जो उनकी इनकम है, स्टेटसेस हैं, फैसिलिटीज एंड अपॉर्चुनिटीज जो हैं, उनमें क्या करनी है, उनकी जो इनइक्वालिटीज जो होती हैं वहाँ पे इनकम में इनइक्वालिटीज है, स्टेटस में इनइक्वालिटी है, तो वहाँ पे सबको क्या करना है, इक्वल करना है। आर्टिकल 38 ये कहता है। फिर कहता है आर्टिकल 39 कि हमें सिक्योर करने हैं कुछ उनके जो ये फॉलोइंग यहाँ पे जो आपको ये स्क्रीन पे दिख रहे हैं, ठीक है, देखते हैं पढ़ के उनको क्या है बारी बारी, किस किस को सिक्योर करना है, जो जितने भी लोग हैं, जितने सिटीजन हैं, उनकी लाइवलीहुड को क्या करना है, उनको बराबर लाइवलीहुड मिलने चाहिए, ठीक है, और इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, जितना भी मटेरियल रिसोर्सेज होंगे, ठीक है, जो भी कम्युनिटी के जितने भी मटेरियल रिसोर्सेज होंगे उन सबको इक्वली, इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करना है। फिर prevention of concentration of wealth and means of production, ठीक है, जो मीन्स एंड प्रोडक्शन होगी उसमें क्या करना है, सबको बराबर ही मिलना चाहिए। और equal pay for equal work for man and women, जो औरतें और ऐसे क्या होता है देखो, औरतों को भी काम पे लगाया जाता है, मर्दों को भी काम पे लगाया जाता है। हम क्या करते हैं, लोग क्या करते हैं कि जो औरतें हैं उनको कम दिहाड़ी देते हैं, वेजेस देते हैं, और मर्दों को ज़्यादा वेजेस देते हैं। बल्कि ऐसा नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 39 कहता है कि इक्वल पे होना चाहिए, इक्वल वर्क के, चाहे वो मैन है या मैन है, मैन है या वो मैन है। उसके बाद ये प्रिजर्वेशन होना चाहिए, प्रिजर्व करना है हमने हेल्थ और स्ट्रेंथ को जो वर्कर्स हैं, ठीक है, और चिल्ड्रन को हमने फोर्सिबल अब्यूज के अगेंस्ट क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है। आगे अपॉर्चुनिटीज फॉर जो हेल्दी डेवलपमेंट होगी चिल्ड्रन की, उनकी अपॉर्चुनिटी के बारे में सोचना है। अंडर आर्टिकल 41 क्या किया, कहा गया है कि हमने जो राइट टू वर्क जो है उसको सिक्योर करना है, ठीक है, एजुकेशन के राइट को सिक्योर करना है, ठीक है, और लोगों की हेल्प करनी है इनके साथ अगर कोई लोग अनएम्प्लॉयमेंट है, ओल्ड एज, सिकनेस, अगर डिसेबल्ड हैं, उनकी हमने हेल्प करनी है। आर्टिकल 41 हमें ये कहता है। और आर्टिकल 42 में क्या कहा गया है, आर्टिकल 42 में कहा गया है कि हमें प्रोविजन बनाने हैं just and human condition of the work and maternity relief सबको मिलनी चाहिए, to secure a living wage, ये 7 नहीं है, ठीक है, To secure a living wage, अगर लिविंग वेज को सिक्योर करने के लिए एक डिसेंट स्टैंडर्ड बनाया गया है लाइफ का, उस and social and cultural opportunity for all worker. Article 43 ये कहता है कि ये क्या होनी चाहिए, लिविंग वेज को सिक्योर करने के लिए हर एक की लाइफ का जो स्टैंडर्ड है वो डिसेंट होना चाहिए। तो आगे बढ़ते हैं, तो कहता है आर्टिकल 43 ए सोशलिस्टिक प्रिंसिपल्स हैं, ये भी कहता है कि हमें स्टेप्स लेने हैं। क्या लेने हैं? स्टेप्स लेने जिससे कि हम जो है वर्कर की पार्टिसिपेशन को सिक्योर कर सके in the management of industries, industries की मैनेजमेंट में उनकी पार्टिसिपेशन को हम सिक्योर कर सके। फिर 8 नंबर कहा गया है, यानी कि आर्टिकल 47 के अंडर क्या कहा गया है, हमें जो है जो न्यूट्रिशन का लेवल है उसको रेज करना है और जो लोगों का स्टैंडर्ड जो है, लोगों का रहने का स्टैंडर्ड जो है, उनकी हेल्थ जो है उसको इम्प्रूव करना है गाइज। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं गांधीयन प्रिंसिपल्स के बारे में। तो गांधीयन की आइडियोलॉजी के बेसिस पे इन प्रिंसिपल्स को क्या किया गया है, क्लासीफाई किया गया है। ये जो है रिप्रेजेंट करते हैं उस वक्त जब गांधी जी जो है वो नेशनल मूवमेंट कर रहे थे, साउथ अफ्रीका गए थे, वहाँ पे चिल करके इंडिया में आ गए, ठीक है। इंडिया में आके फिर उन्होंने पहले इंडिया घूमा, उसके बाद इंडिया के लोगों को जाना, उसके बाद उन्होंने यहाँ पे आके अपना प्रोग्राम शुरू कर दिया, ठीक है। वहाँ पे धूम मचा के आए थे, फिर यहाँ पे भी धूम मचाई। आगे देखते हैं फिर क्या किया उन्होंने। तो उनके बाद अभी गा-, गांधी जी के बारे में नहीं पढ़ेंगे अभी हम, अभी सिर्फ उनके प्रिंसिपल्स के बारे में पढ़ेंगे, उनके किस तरह के असूल थे। तो गाइस तो देखो उनके ड्रीम्स को फुलफिल करने के लिए, जो गांधी जी के कुछ ड्रीम्स थे उनको, उनके ड्रीम को फुलफिल करने के लिए वो अहिंसा के पुजारी थे। तो कुछ आइडियाज जो है उनके DIRECTIVE PRINCIPLES में भी इंक्लूड किए गए हैं। तो उनके आइडियाज़ के अकॉर्डिंग जो है स्टेट को क्या रिक्वायर करते हैं, स्टेट को क्या ज़रूरत है, वो कहते हैं कि सबसे पहले विलेज पंचायत जो उनको ऑर्गेनाइज करना है, ठीक है, और उनको कुछ जो पावर एंड अथॉरिटी जो है वो उनको देनी है, जिससे कि वो फंक्शन कर सकें, इस काबिल बन सकें कि वो सेल्फ गवर्नमेंट यानी कि अपनी वहाँ पे क्रिएट करके उसको चला सकें। तो आर्टिकल 40 में ये कहा गया गाइस। तो इसके बाद उन्होंने क्या कहा है कि हमें अपनी जो है कॉटेज इंडस्ट्री, खादी की इंडस्ट्रीज हमें अपनी प्रमोट करनी है, ठीक है, ऑन एन इंडिविजुअल और corporation basis in rural area. जो हमारे रूरल एरियाज हैं, जो हमारे दे-, देहाती इलाके हैं, वहाँ पे इंडिविजुअल या कॉर्पोरेशन बेसिस पे हमें कॉटेज इंडस्ट्री को प्रमोट करना है। आर्टिकल 43 ये कहा तक कहता है। उसके बाद आगे टू प्रमोट वॉलंटरी फॉर्मेशन, हमें वॉलंटरी फॉर्मेशन को प्रमोट करना है, ऑटोनॉमस फंक्शनिंग होनी चाहिए, ठीक है। ऑटोनॉमस क्या होता है, जो जिसके ऊपर किसी का कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है। ऐसे कुछ कॉलेजेस आपने देखे होंगे, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल यहाँ पे कोट करूंगा ऑटोनॉमस की, जैसे कि आपने देखा होगा जो वुमेन कॉलेज जो है परेड का, ठीक है, वुमेन कॉलेज जो है परेड का, तो वो क्या है गाइस, वो ऑटोनॉमस है, ठीक है, वो ऑटोनॉमस है, अपने तरह के रूल बनाता है। इस तरह कहते हैं कि वॉलंटरली फंक्शन, वॉलंटरी फॉर्मेशन होनी चाहिए, ठीक है, खुद ही लोग आके फ-, कुछ अपनी चीज़ को फॉर्म करें, ऑटोनॉमस फंक्शनिंग हो उनकी, डेमोक्रेटिक कंट्रोल हो और प्रोफेशनल मैनेजमेंट हो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ की। तो गाइस आर्टिकल 43 बी में ये कहा गया है।
गांधी प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। फिर उन्होंने कहा है कि हमने education educational and economic interest जो है एस सी एस के, उनको भी प्रमोट करना है, ठीक है। और जो बाकी वीकर सेक्शन जो हैं उनके इंटरेस्ट को भी हमने प्रमोट करना है सोसाइटी के। उसके बाद अगर उनको एक्सप्लाई कहीं एक्सप्लाइट होते हैं, ठीक है, सोशल इनजस्टिस होता है उनके खिलाफ, तो उनसे भी उसको प्रोटेक्ट करना है। आर्टिकल 46 में ये कहा गया है गांधी प्रिंसिपल्स के अंडर। फिर आगे कहते हैं कि जो कंजप्शन है इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स जो होती हैं वगैरह, ठीक है, जो इंजूरियस हैं हमारी लाइफ के, जो हेल्थ के लिए, ठीक है, खतरनाक हैं, डेंजरस हैं, तो उनको क्या करना है, उनको प्रोहिबिट करना है, उनको रोकना है उन चीज़ों को। आर्टिकल 47 के अंडर ये, कह, ये कहते हैं गांधी जी के जो जो गांधीयन प्रिंसिपल्स हैं उनके अंडर। उसके बाद to prohibit the slaughter of cows, जो हम गाय की हत्या करते हैं, बछड़ों की हत्या करते हैं, और जो बाकी मिल्क मिल्क एनिमल क्या होते हैं, दूध देने वाले जानवर होते हैं, और ड्रॉट कैटल जो होते हैं, ठीक है, उनकी इम्प्रूव, उनकी ब्रीड्स को इम्प्रूव करने के लिए हमें उनको क्या करना है, उनको स्लॉटर नहीं करना है, ठीक है। अंडर आर्टिकल 48 ये कहा गया है गांधी प्रिंसिपल के अंडर। तो फिर गाइस हमारे आगे liberal intellectual principle, I hope कि आपको सोशलिस्टिक प्रिंसिपल्स और गांधीयन प्रिंसिपल्स में समझ आ गई होगी। तो हम पढ़ते हैं लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स के बारे में, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, इन ये प्रिंसिपल्स जो हैं, जो हमारे लिबरलिज्म की आइडियोलॉजी है उसके ऊपर क्या करते हैं, उसको रिप्रेजेंट करते हैं लिबरलिज्म की आइडियोलॉजी को। तो अब ये इनके अकॉर्डिंग स्टेट को किस तरह होना चाहिए वो देखते हैं। कहते हैं कि स्टेट को क्या करना है, सिक्योर करना है जितने भी सिटीजन हैं उन, उनको सबके ऊपर यूनिफॉर्म सिविल कोड पूरी कंट्री के ऊपर लागू होना चाहिए। आर्टिकल 48 अक्सर आप न्यूज़ में सुनते होंगे कि यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू होना चाहिए, ठीक है, यूसीसी लागू होना चाहिए। और कहते हैं कि to provide early childhood care and education for all children until they complete six years, ठीक है, जब तक बच्चे छः साल की एज पूरी ना कर दें तब तक उनकी हमें चाइल्डहुड केयर करनी चाहिए, ठीक है, और सब बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करना चाहिए अंडर आर्टिकल 45 ये कहा गया है। फिर कहते हैं कि अगर हमें एग्रीकल्चरल एनिमल हस्बेंड्री को ऑर्गेनाइज करना है किस पे, मॉडर्न और साइंटिफिक लाइंस पे, ठीक है, एग्रीकल्चर को भी साइंटिफिक लाइंस पे हमने क्या करना है और एनिमल हस्बेंड्री को उसको ऑर्गेनाइज करना है अंडर आर्टिकल 48 ये कहा गया है। तो अंडर आर्टिकल 48 ये क्या कहा गया है कि हमें जो हमारा ये इन्वायरमेंट है उसको इम्प्रूव करना है, प्रोटेक्ट करना है, जो हमारे फॉरेस्ट एंड वाइल्ड लाइफ हैं उनको भी क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है गाइस। उसके बाद कहते हैं कि हमें जो हमारे जो मॉन्यूमेंट्स है हमारे, ठीक है, उन सबको हमने प्रोटेक्ट करना है, जितने भी हमारी प्लेसेस हैं, कोई जगह है, ठीक है, जिसका कोई हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस है, ठीक है, किसी कोई नेशनल इंपॉर्टेंस है, तो उसको नहीं, जिसका क्या है, जिसका हिस्टोरिक इंटरेस्ट है या कोई ऑब्जेक्ट है किसी का, उसको हमने क्या करना है, उसकी नेशनल इंपॉर्टेंस उसको डिक्लेयर कर देना है अंडर आर्टिकल 49 ये कहा गया है, ठीक है। उसके बाद है to separate the judiciary from the executive. Article 50 का इज इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, याद रखिएगा इसको, कि हमने क्या करना है, जुडिशरी को एग्जीक्यूटिव से पब्लिक सर्विसेज जो है स्टेट की उसमें सेपरेट करना है, ठीक है। अब देखो एक चीज बता दूं मैं आपको, यहाँ पे हमारी जो गवर्नमेंट है उसके कुछ थ्री ऑर्गन्स होते हैं।
पहले तो आप इन आर्गन्स के जल्दी से वीडियो को पास करके मुझे कमेंट, COMMENT BOX में कमेंट करोगे, अगर नहीं आते हैं तो देख लीजिए। सबसे पहले जो आर्गन होता है हमारा लेजिस्लेचर, ठीक है, उसके बाद होता है हमारा एग्जीक्यूटिव, फिर होता है हमारा आर्गन जुडिशरी, ठीक है। तीन आर्गन है हमारे गवर्नमेंट के जिनके ऊपर हमारी गवर्नमेंट टिकी हुई है। लेजिस्लेचर क्या करता है, लेजिस्लेचर जो है ये लॉ बनाएगा, ठीक है। उसके बाद एग्जीक्यूटिव जो है क्या करेगा, उन लॉ को एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। अगर फिर कहीं पे ये लॉ जो है वायलेट होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे जुडिशरी जो है इनको क्या करेगी, प्रोटेक्ट करेगी, लोगों को सेफ गार्ड प्रोटेक्ट वहाँ पे प्रोवाइड करेगी। आगे है इंटरनेशनल जो पीस एंड सिक्योरिटी जो है और जो, जो बाकी अलग-अलग जो हमारे डिफरेंट डिफरेंट नेशन जो हैं उनके बीच में अच्छे रिलेशंस जो हैं यहाँ पे मेंटेन करने हैं और इंटरनेशनल लॉ की रिस्पेक्ट करनी है, जो ट्रीटी ऑब्लिगेशन जो उन सब की रिस्पेक्ट करनी है, ठीक है। और जो यहाँ पे इंटरनेशनल जितने भी डिस्प्यूट होंगे उनको आर्बिट्रेशन से ही क्या करना, सेटल करना है, ना कि जंग करनी है। आर्टिकल 51 के अंदर ये कहा गया है। तो गाइस आगे बढ़ते हैं। जो नई DIRECTIVE PRINCIPLES यहाँ पे लाई गई हैं वो कौन सी कौन सी है, कौन से कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आती है वो। तो गाइस फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट जो है 1976 का, इसमें कुछ फोर नई DIRECTIVE PRINCIPLE जो ऐड की गई हैं हमारी ओरिजिनल लिस्ट में। अब वो क्या कहती है कि स्टेट को क्या करना चाहिए, कहती है कि टू सिक्योर जो हमारा आर्टिकल 39 जो है इनके हेल्दी डेवलपमेंट होना चाहिए बच्चों का, ये ऐड किया गया है बाद में। और कहते हैं कि दूसरा है कि इक्वल जस्टिस होना चाहिए लोगों के बीच में और फ्री लीगल, लीगल एड मिलनी चाहिए हर किसी को, वो आर्टिकल 39 एक कहा गया है। उसके बाद कहते हैं कि जो पार्टिसिपेशन जो है वर्कर की इंडस्ट्रीज़ की मैनेजमेंट में, उसको कुछ स्टेप्स लेने हैं वहाँ के, उसको सिक्योर करना है। 43 ए ये भी बाद में क्या किया गया है, इसको ऐड किया गया है, इंसर्ट किया गया है। फिर है हमारे पास to protect and improve the environment and to safeguard forests and wild life. हमने क्या करना है, अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना है और सेफ गार्ड करना है। तो गाइज आपने देख लिया कि आर्टिकल 39, 39 ए, 43 ए और 48 ए ये चार जो है ये इंसर्ट की गई हैं अंडर, अ, जो हमारी अमेंडमेंट हुई थी फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट। तो आगे देखते हैं फिर फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के अंडर भी एक और DIRECTIVE PRINCIPLE जो यहाँ पे ऐड हुआ है, वो क्या कहता है कि हमें क्या करना है कि इनइक्वालिटी जो है हमारी इनकम स्टेटस में, ठीक है, इनकम में, स्टेटस में, फैसिलिटीज जो अपॉर्चुनिटीज हैं आर्टिकल 38 के अंदर, उसको मिनिमाइज करना है गाइस, ठीक है। ये कहा गया है हमारे आर्टिकल जो हमारा 38 है और अंडर, अ, जो हमारी फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट हुआ था 1972, उसके अंदर इस, इसको ऐड किया गया था। फिर है हमारे पास आगे एक एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट जो है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे नोट कर दीजिएगा अभी। एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट जो 2002 का, उसने जो सब्जेक्ट मैटर जो था 45 आर्टिकल, जिसमें क्या कहा गया था कि बच्चों को सबको एजुकेशन भी मिलनी चाहिए, ठीक है, तो उसको क्या कर दिया और उसको बना दिया उन्होंने एलिमेंट्री एजुकेशन फंडामेंटल राइट बना दिया। एलिमेंट्री एजुकेशन को अंडर आर्टिकल 21 ए, कोई पूछे आपको एलिमेंट्री एजुकेशन को कौन से आर्टिकल से निकाला गया है, आर्टिकल 45 से इस कंसेप्ट को लिया गया है। एटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002 था और आर्टिकल 21 ए के अंडर इसको रखा गया है। आगे बढ़ते हैं, जो अमेंडेड जो DIRECTIVE, जो DIRECTIVE हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, जो स्टेट को किस चीज़ की ज़रूरत है कि वो early childhood care and education provide करें जितने भी बच्चे हैं जब तक वो सिक्स ईयर की एज कंप्लीट ना कर दें। तो आगे बढ़ते हैं। नाइन्टी सेवन्थ अमेंडमेंट एक्ट जो है 2011 का, उसमें एक और नई DIRECTIVE PRINCIPLE जो है कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के, के रिलेटेड ऐड हुई थी। क्या कहता है कि स्टेट कहता है कि स्टेट को जो है, स्टेट को ये ज़रूरत है कि ये काम करना है कि वो voluntarily formation, autonomous functioning, democratic control, ठीक है, और प्रोफेशन जो प्रोफेशनल मैनेजमेंट है कोऑपरेटिव सोसाइटी की, उसको क्या करे, प्रमोट करे, ठीक है। आर्टिकल 43 बी में ये कहा गया है, नाइन्टी सेवन्थ अमेंडमेंट एक्ट 2011 में आई थी। तो गाइस कुछ अब इसके क्रिटिसिज्म भी हैं, तो हर एक हर एक चीज़ का क्रिटिसिज्म यहाँ पे होता है। इंडिया है हमारे से इंडिया कहते हैं। तो यहाँ पे क्या है, कहते हैं कि कोई लीगल फोर्स ही नहीं है, बिल्कुल कोई लीगल फोर्स नहीं है। अगर वायलेट होते हैं तो हम कहीं भी नहीं जा, जा सकते हैं, वायलेट होते हैं तो होने दो, कुछ नहीं कर सकते। इलॉजिकली अरेंज्ड हैं, ठीक है। कुछ आर्टिकल जो है जो गांधीयन प्रिंसिपल्स में दिए गए हैं, ठीक है। कुछ आर्टिकल जो है अगर आगे पीछे आर्टिकल करके फिर क्या बोलते हैं सोशलिस्टिक प्रिंसिपल हैं, आगे पीछे आर्टिकल करके कुछ फिर क्या इंटेलेक्चुअल में है, ठीक है। कोई आर्टिकल के कोई सेंस नहीं है, इसे इलॉजिकली अरेंज कहते हैं। कंजर्वेटिव है, ठीक है। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल में कन्फ्लिक्ट है। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि फंडामेंटल राइट्स और DIRECTIVE PRINCIPLES के बीच में क्या डिफरेंस है। तो फंडामेंटल राइट क्या होते हैं, ये नेगेटिव होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये स्टेट को कुछ चीज़ें करने से रोकते हैं। लेकिन DIRECTIVE PRINCIPLE जो है ये पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। ये करते हैं, ये स्टेट को कहते हैं कि आप उन चीज़ों को कीजिए। अगर देखिए फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, ये जस्टिसेबल हैं, अगर कहीं पे भी ये वायलेट होते हैं तो ये इन्फोर्स हो सकते हैं, हम कहीं पे भी रिट पिटिशन कर सकते हैं। अगर आपने रिट का लेसन नहीं देखा है, रिट के बारे में नहीं जानते हैं, तो गाइज आप पीछे वाली वीडियो को देख लीजिए, ठीक है। उसमें मैंने रिट्स के बारे में अच्छे से समझाया हुआ है, कौन सी कौन सी रिट्स हैं और कहाँ कहाँ पे वो रिट्स यूज़ होती हैं। अब DIRECTIVE PRINCIPLE जो है ये नॉन जस्टिसेबल हैं, अगर ये वायलेट होती भी हैं तो कहीं भी हम किसी भी कोर्ट में नहीं जा सकते हैं। इनका फंडामेंटल राइट्स का एम है कि वो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी हमारी कंट्री में एस्टैब्लिश करें, लेकिन DIRECTIVE PRINCIPLES का एम जो है कि कहते हैं कि यहाँ पे सोशल एंड इकोनॉमिक डेमोक्रेसी यहाँ पे इस्टेब्लिश होनी चाहिए। उसके बाद लीगल सैंक्शंस हैं इसके, इसके मॉरल एंड पॉलिटिकल सैंक्शंस हैं DIRECTIVE PRINCIPLES के। जब फंडामेंटल राइट जो होते हैं इंडिविजुअल की वेलफेयर के बारे में सोचते हैं, इसलिए ये क्या है, पर्सनल एंड इंडिविजुअलिस्टिक हैं। लेकिन अगर हम DIRECTIVE PRINCIPLES के बारे में सोचें तो ये कम्युनिटी की वेलफेयर के बारे में सोचते हैं, इसलिए सोशलिस्टिक हैं। आगे देखते हैं कि जो फंडामेंटल राइट जो हैं इनको किसी भी did not require any legislation for them, किन्हीं भी किसी भी इंप्लीमेंटेशन को उनको किसी भी कानून की ज़रूरत नहीं है, ये पहले ही क्या है ऑटोमेटिकली इन्फोर्स होते हैं। लेकिन जो हमारे DIRECTIVE PRINCIPLES हैं ये तो इंस्ट्रक्शंस हैं, तो ये क्या है, इनको लेजिस्लेशन की यानी कि कानून बनाने की ज़रूरत पड़ेगी तभी ये इम्प्लीमेंट हो सकते हैं, नहीं तो उसके बगैर तो ये ऑटोमेटिकली इन्फोर्स नहीं ना है। जैसे कि हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं तो वो हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
तो अब हम देखेंगे कुछ आर्टिकल बाई आर्टिकल हम इनको देखने की कोशिश करेंगे। आर्टिकल थर्टी सिक्स में मैंने आपको कहा, जैसे कि जो ऐसे हमारे पार्ट थी, जो फंडामेंटल राइट था, वहाँ पे जो हमने डिस्कस किए थे कुछ स्टेट के बारे में, ठीक है, वैसे ही यहाँ पे थर्टी सिक्स में स्टेट की डेफिनेशन दी गई है। थर्टी सेवन आर्टिकल में जो प्रिंसिपल्स हैं application of the principle content in this part अब वो किस तरह से यहाँ पे अप्लाई होंगे, कुछ प्रिंसिपल्स में यहाँ पे बताया गया है थर्टी सेवन आर्टिकल में। थर्टी एट में बताया गया है कि स्टेट को क्या करना है, एक सोशल ऑर्डर प्रमोट करना है, सिक्योर करना है, जिससे कि लोगों की वेलफेयर को वो क्या कर सकें, प्रमोट कर सकें। थर्टी एट आर्टिकल में ये बताया गया है। थर्टी नाइन आर्टिकल क्या कहता है कि कुछ आर्टिकल जो हैं पॉलिसीज़ के, सर्टन प्रिंसिपल जो हैं पॉलिसी के, उनको स्टेट के ज़रिए फॉलो होना चाहिए, स्टेट को उसको फॉलो करना चाहिए। थर्टी नाइन ए कहता है कि इक्वल जस्टिस होना चाहिए और फ्री लीगल एड होनी चाहिए फॉर द पुअर, ठीक है। जो लोग गरीब हैं उनके लिए फ्री लीगल एड होनी चाहिए, ठीक है। लीगल एड क्या होगा, यानी कि लीगली उनको हेल्प मिलनी चाहिए फ्री। आर्टिकल फोर्टी कहता है कि हमें विलेज विलेज पंचायत को ऑर्गेनाइज करना है, ये रखिएगा याद। आर्टिकल फोर्टी एट फोर्टी कहता है कि हमें विलेज पंचायत को ऑर्गेनाइज करना है। तो गाइस एक चीज़ बताइएगा कि मैंने पीछे पढ़ाया अभी आपको, तो बताइएगा ये कौन सा, किस चीज़ में इसको क्लासीफाई किया गया है, गांधीयन प्रिंसिपल है या ये इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल है या ये आइडियल जो जो हमारा सोशलिज्म प्रिंसिपल है, बताइएगा कौन सा प्रिंसिपल है ये। आगे बढ़ते हैं, फोर्टी वन आर्टिकल कहता है कि हमें राइट टू वर्क होना चाहिए, right to education, right to and to public assistance in certain cases, वहाँ पे इसको किया गया है। आर्टिकल फोर्टी टू क्या कहता है कि प्रोविजन होना चाहिए किसके लिए, just and human condition of work and maternity relief. उसके बाद फोर्टी थ्री कहता है कि लिविंग वेज एटसेट्रा वर्कर के लिए क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। फोर्टी थ्री कहता है कि हमारा जो पार्टिसिपेशन है वर्कर का in management of industries, industries के मैनेजमेंट में वर्कर का पार्टिसिपेशन होना चाहिए। फोर्टी थ्री भी कहता है कि हमें कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को क्या करना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए। तो ये जो है, देखो गाइस, ये देख रहे हैं ना, forty three A, forty three B, ये बाद में इंसर्ट किए गए हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। फोर्टी फोर आर्टिकल क्या कहता है कि यहाँ पे यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए सिटीजन्स के लिए। फोर्टी फाइव कहता है कि यहाँ पे जैसे कि देखो फोर्टी फाइव को ही करके ट्वेंटी वन ए बनाया गया है। तो फोर्टी फाइव में क्या है कि अर्ली चाइल्डहुड केयर होनी चाहिए बच्चों की और एजुकेशन होनी चाहिए। Children below the age of six year, six year के नीचे बच्चों को क्या होना चाहिए, चाइल्डहुड केयर होना चाहिए और उनको एजुकेशन मिलनी चाहिए। फोर्टी सिक्स आर्टिकल क्या कहता है कि हमें एजुकेशनल इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो है उनको प्रमोट करना है, एस सी, एस टी और जो वीकर सेक्शन है उनको, ठीक है। फिर है हमारा फोर्टी सेवन आर्टिकल क्या कहता है कि जो स्टेट की ड्यूटी जो है उन, उसको क्या करना है, न्यूट्रिशन के लेवल को, लोगों के स्टैंडर्ड जो है रहने का, उसको इम्प्रूव करना है। उसके बाद जो एग्रीकल्चर एनिमल हस्बेंड्री जो उसको साइंटिफिक लाइन पे ऑर्गेनाइज करना है। आर्टिकल 48 ए कहता है। 48 ए कहता है कि प्रोटेक्शन और इम्प्रूव करना है हमने एनवायरनमेंट को और जो हमारे सेफ गार्ड हमने हमने किसको सेफ गार्ड देनी है फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को, ठीक है, उनको उनको नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, हार्म नहीं पहुंचना चाहिए। 49 आर्टिकल में कहा गया है कि हमने जितने भी हमारे मॉन्यूमेंट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना है, जितनी भी प्लेसेस उनको प्रोटेक्ट करना है, ऑब्जेक्ट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस, जितने भी नेशनल इंपॉर्टेंस के ऑब्जेक्ट्स हैं उन सबको हमने क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है। आर्टिकल 50 कहता है कि जो हमारा जुडिशरी जो है वो एग्जीक्यूटिव से क्या होना चाहिए, अलग होना चाहिए, ठीक है। जुडिशियल एग्जीक्यूटिव साथ साथ नहीं होना चाहिए, जैसे नहीं होना चाहिए। आर्टिकल 51 कहता है कि हमें इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी को प्रमोट करना है। तो गाइज ये थे कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो मैंने आपको यहाँ डिस्कस किया। अब कुछ क्वेश्चंस हैं, इन क्वेश्चन के आंसर दीजिएगा। जैसे ही क्वेश्चन स्क्रीन पे आता है स्क्रीन को पॉज कीजिए और जल्दी से क्वेश्चन का आंसर COMMENT BOX में दीजिए, उसके बाद आगे बढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, directive principle of state policy is mentioned in the dash dash of the Indian constitution. तो DIRECTIVE PRINCIPLE जो है वो कौन से आर्टिकल, कौन से पार्ट में यहाँ पे मेंशन किया गया है? पार्ट 1, पार्ट 6, पार्ट 8 या पार्ट 4। तो गाइस जल्दी से इसका आंसर कीजिए, अभी पीछे पढ़ चुके हैं हम, ठीक है। तो आगे चल, आगे बढ़ते हैं। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। Which group of the following articles of the Indian constitution contains directive principle of state policy. तो आपको बोलना है कि जो फॉलोइंग ग्रुप यहाँ पे दिया हुआ है इनमें से फंडा, ये जो directive principle of state policy है वो कौन से ग्रुप में आते हैं गाइस? 36 टू 51, 28 टू 48, 42 टू 56, 36 टू 49। जल्दी से इसका आंसर COMMENT BOX में कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। ये गाइस आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। Which of the following article of the constitution is directed to establish uniform civil code. तो यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिए कौन सा आर्टिकल हमें डायरेक्शन देता है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए? 45, 39, 44 या 40, कौन सा आर्टिकल डायरेक्शन देता है आपको पता है, अभी पीछे पढ़ चुके हैं हम। तो गाइस आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फोर, फोर क्या पूछता है हमें कि इनमें से कौन सा, कौन सी एक ऐसी रूलिंग है, कौन सा डिसीजन आया सुप्रीम कोर्ट का जो कहता है कि DIRECTIVE PRINCIPLE जो हैं वो ओवरराइड नहीं कर सकते हैं हमारे फंडामेंटल राइट्स को। तो गाइस ये क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल है, हमने पीछे पढ़ा भी नहीं है, कोई नहीं, लेकिन इसके थ्रू हम इसको पढ़ रहे हैं। तो in the state of Madras versus Champakam Dorairajan, in Kesavananda Bharati case versus Union of India, in Minerva Mills versus Union of India, in Unnikrishnan versus state of Andhra Pradesh. तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास in state of Madras versus Champakam Dorairajan. इसमें क्या कहा गया है कि जो DIRECTIVE PRINCIPLES हैं ये ओवरराइड नहीं कर सकते हैं फंडामेंटल राइट्स को। तो गाइस आगे बढ़ते हैं। तो इन्फोर्समेंट जो DIRECTIVE PRINCIPLE STATE POLICIES की किस पे डिपेंड होती है, मैंने कहा था कि डिपेंड मोस्टली ऑन किस पे, कोर्ट पे डिपेंड करती है इसकी इन्फोर्समेंट।
Effective opposition in the parliament, क्या वो इसके लिए इफेक्टिव मतलब कि वो इसके इन्फोर्समेंट के लिए डिपेंड है? Resources available to the government, government के पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं तब इसको हम इसको एनफोर्स कर सकते हैं, या पब्लिक कॉपरेशन इसको हम इन्फोर्स कर सकते हैं। तो गाइस बिल्कुल भी कोर्ट के ज़रिए इसको हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी पार्लियामेंट की अपोजिशन इसको इन्फोर्स नहीं कर सकती है, ना ही कोई पब्लिक कॉपरेशन इसको इन्फोर्स कर सकती है। तो गाइस इसको इन्फोर्स कर सकती है तो अगर गवर्नमेंट के पास रिसोर्सेज अवेलेबल हैं तो तब भी ये directive principle state policy enforce हो सकती है गाइस, ठीक है। तो ये थे हमारा आज का लेसन जो हमने यहाँ पे पढ़ा, directive principle state policies के बारे में पढ़ा। तो गाइस अगर आपको लेसन अच्छा लगा तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, कर दिया कीजिएगा, ताकि बाकी बच्चे भी इस वीडियो को देख सकें। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए ताकि आपके जो बाकी फ्रेंड्स हैं वो भी इस वीडियो को देख सकें। तो यहीं वीडियो वहीं को यहीं पे वीडियो को ख़त्म करते हैं। God bless you all.